स्टूडेंट्स, टर्म सिंबल के रिलेटेड MCQ, नेट, सेट, जाम कई एग्जाम में पूछे जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टर्म सिंबल के लिए कुछ फैक्ट अगर हम याद रखेंगे तो MCQ इजीली सॉल्व कर सकते हैं, जिससे हमारे समय का बचाव भी हो सकता है और करेक्ट आंसर भी हम दे सकते हैं। टर्म है two S plus one L and term symbol है two S plus one L J, यानी कि एस एल एंड जे के मूल्य हमें कैलकुलेट करके टर्म सिंबल तय करना है। जो S A spin angular momentum है, capital L resultant orbital angular momentum है, जबकि J resultant angular momentum quantum number है। यानी कि एस एल और जे के मूल्य तय करके टर्म सिंबल तय करेंगे। One ground state term symbol for fully filled subshell. अगर किसी एटम या आयन की ग्राउंड स्टेट की टर्म सिंबल तय करते हैं तब सबसेल इलेक्ट्रॉन से फुल्ली फिल्ड है, यानी कि S two, P six, D ten और एफ फोर्टीन कॉन्फ़िगरेशन के ग्राउंड स्टेट की टर्म सिंबल होगी one S zero singlet S zero, क्योंकि फुल्ली फिल्ड सबसेल में एल बराबर जीरो एंड एस बराबर जीरो होगा और उसकी वजह से जे बराबर जीरो होगा, यानी कि तीनों वैल्यू जीरो होगी, यानी कि S two, P six, D ten and F fourteen के लिए टर्म सिंबल है वन एस जीरो। इसलिए हम अगर फुल्ली फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है तो उसका term symbol direct one S zero लिख सकते हैं। One S zero term symbol के लिए कौन सी सही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो हमें अगर तय करना हो तो वो भी कर सकते हैं। इसलिए पहला स्टेटमेंट है ground state term symbol for fully filled subshell is one S zero. ये फैक्ट हमें याद रखना है।
Ground state term symbol for half filled subshell. यहाँ हाफ फिल्ड सबसेल होगा तो उसमें उसमें L बराबर जीरो होगा और L बराबर जीरो होने की वजह से J तय करेगी तो J में L बराबर जीरो होने की वजह से J बराबर S होगा और S is equal to N by two है। S P D और F चारों ऑर्बिटल के लिए अगर हाफ फिल्ड सबसेल है तो उसमें L बराबर जीरो होगा। L बराबर जीरो होने की वजह से यहाँ टर्म होगी S यानी कि सिंगलेट, सभी सिंगलेट होंगे। यहाँ n is equal to one electron है, S P half fill होगी तब तीन इलेक्ट्रॉन होगी, D में फाइव, F में सेवन होगी, इसलिए उसके लिए spin multiplicity two S plus one बराबर एन प्लस वन यानी कि one plus one two, three plus one four, five plus one six and seven plus one eight होगा। और J की वैल्यू एन बाई टू यानी कि n is equal to one, one by two, three, three by two, five, five by two and seven, seven by two होगा। यानी कि हाफ फील्ड सबसेल के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एस वन के लिए two S one by two, P three के लिए four S three by two, D five के लिए six S five by two and F seven के लिए eight S seven by two होगा। ये फैक्ट है। Three ground state term for less than half filled subshell and more than half filled subshell. अगर एटम और आयन की ग्राउंड स्टेट की टर्म तय करनी है और उसमें सबसेल में less than half filled electron है या more than half filled subshell है तो पी, डी और एफ के लिए हम तय कर सकते हैं। एस वन के लिए हम कर चुके हैं, एस टू के लिए कर चुके हैं, टर्म कौन सी है। पी में पी वन और पी फाइव दोनों में एक एक ऑड इलेक्ट्रॉन होगा यानी कि एन बराबर वन होगा। एन बराबर वन तो spin multiplicity two S plus one यानी कि टू डबलेट और उसमें L, L is equal to one होगा क्योंकि पी के लिए plus one, zero and minus one, L बराबर प्लस वन होगा और पी टर्म होगी, यानी कि पी वन पी फाइव के लिए ग्राउंड स्टेट की टर्म हो टू पी। उसी तरह पी टू पी फोर दोनों में दो ऑड इलेक्ट्रॉन है, n is equal to two, यानी कि टू एस प्लस वन बराबर एन प्लस वन थ्री होगा ट्रिपलेट, और टर्म होगी थ्री पी, ट्रिपलेट पी, यानी कि पी वन पी फाइव के लिए डबलेट पी और पी टू पी फोर के लिए है triplet P. D one two D nine configuration के लिए ग्राउंड स्टेट की टर्म देखेंगे तो D one and D nine दोनों में एक ऑड इलेक्ट्रॉन है, डी टू एंड डी एट में दो इलेक्ट्रॉन, डी थ्री और डी सेवन में तीन, D four and D six में फोर ऑड इलेक्ट्रॉन है। ग्राउंड स्टेट की टर्म तय करने के लिए सबसे ऊपर डी, नीचे डी और दोनों बीच में एफ कैपिटल लेटर्स रखेंगे। वन के लिए स्पिन मल्टीप्लिसिटी होगी एन प्लस वन यानी कि टू, यानी कि टू थ्री फोर एंड फाइव, यानी कि डी वन डी नाइन के लिए ग्राउंड स्टेट की टर्म होगी two D, D two and D eight के होगी लिए होगी triplet F, D three and D seven के लिए होगी four F, D four and D six configuration के लिए होगी five D. F one two F thirteen की बात करें तो उसमें एफ वन एफ थर्टीन दोनों में एक ऑड इलेक्ट्रॉन होगा। उसी तरह F two F twelve, F three F eleven में तीन, एफ फोर एफ टेन में four, F five and F nine में दोनों में फाइव ऑड इलेक्ट्रॉन होंगे। ग्राउंड स्टेट की टर्म, टर्म तय करने के लिए एफ वन एफ थर्टीन के लिए एफ, सबसे नीचे एफ, दोनों एफ, एच और दोनों आई लिखेंगे। और spin multiplicity two S plus one बराबर एन प्लस वन यानी कि N is equal to one है तो two three four five six and seven, यानी कि ये एफ वन को F one to F thirteen के लिए ग्राउंड स्टेट की टर्म होगी और ये हम इजीली याद रख सकते हैं और उसका यूज करके MCQ इजीली सॉल्व कर सकते हैं। Thank you for watching.